दोस्तों youtube ad से परेशान है तो हमेशा के लिए अपने youtube वीडियोस की ऐड को डिसेबल कर सकते हैं, यानी कि लॉक कर सकते हैं। आपके पास कोई भी ऐड नहीं आएगा जब तक youtube देखेंगे। और बता दूं ये फीचर सिर्फ और सिर्फ पीसी या लैपटॉप के लिए, मोबाइल के लिए बाद में बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कैसे होगा। तो यहाँ पर गूगल पे आप सर्च कर लीजिए, यहाँ पर एक आपको एक प्लगइन लेना है, ये एड ब्लॉक ओरिजिन, देखिए ठीक है। तो इसका नाम पूरा नाम है यू ब्लॉक ओरिजिन एक्सटेंशन। ये गूगल एक्सटेंशन है जहाँ पर आप क्रोम में आपका एक्सटेंशन ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपके किसी भी वेबसाइट में या youtube पे कहीं पर भी आपको ऐड नहीं आएगा, ठीक है। या इस तरह से आएगा और यहाँ पे आपको ऐड टू क्रोम कर देना है। ऐड टू क्रोम करेंगे, थोड़ी देर में चेकिंग करेगा, थोड़ी देर में कुछ कुछ करके डाउनलोड करके सब कुछ कर देगा। हम चेक कर लेते हैं कि यहाँ पर अभी तक आया नहीं है क्योंकि अभी चल रहा है चेकिंग। मैनेज भी जाके देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ भी अभी एक्सटेंशन यहाँ पर नहीं है, तो अभी चेकिंग चल रहा है। तो जैसे चेकिंग हो जाएगा प्रोसेस एक से दो मिनट या उससे भी कम समय में ये डाउनलोड होके उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर आ चुका है और ये देखिए आ चुका है, ठीक है। अब इसमें क्या फ़ायदा है, जिससे कि आपका youtube का जो वीडियोज़ है वहाँ पर कोई भी ऐड नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर चिपका हुआ है और यहाँ पर अगर मैं youtube खोल दूँ और कोई भी वीडियो अगर यहाँ पे प्ले करता हूँ, कुछ भी एनीथिंग, तो जैसे कार्टून वीडियो है तो यहाँ पर वो ऐड नहीं आएगा, खाली वीडियो चलेंगे। और ये सिर्फ पीसी लैपटॉप कंप्यूटर के लिए है, ठीक है। अगर मोबाइल में करना चाहते हैं तो मोबाइल में कुछ और तरीके हैं, तो बाद बाद वीडियो में बताते हैं, ठीक है। तो दो तीन मैं एग्जांपल दे देता हूँ, ऐसे वीडियो ख़त्म हो चुका है यहाँ पर, यहाँ तक देख के भी आप वीडियो को स्किप करके आप जाके अपने सिस्टम में कर सकते हैं। और बाकी थोड़ा और दे दे देख के चेक के चेक करके देख लेता हूँ अगर किसी किसी में आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर ये जो यू ब्लॉक का जो सिंबल है यहाँ पर देख सकते हैं कौन कितने वीडियो यहाँ पर कितने ऐड ब्लॉक किया। तो ये सब ये सब तो आप देख लेंगे, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स इसमें है तो वो आप खोल के देख सकते हैं। मेनली हमें ऐड ब्लॉक करना है, यानी कि बिना ad free youtube देखना है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो बटन है इससे बंद भी कर सकते हैं, यानी कि अगर हमने इसको बंद किया तो ऐड आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब अगर किसी भी आ, कोई भी वीडियो में अगर चलते हैं तो यहाँ पे सारे मूवी लिस्ट ही आ रहा है, तो फिर से ऐड आना शुरू हो जाएगा। इसी तरह इसी तरह से सिर्फ youtube नहीं, आप चाहें तो कोई भी वेबसाइट में जहाँ पर ऐड आता है और वो ऐड के चक्कर में आप देख नहीं पाते, वेबसाइट को यूज़ नहीं कर पाते, तो उस वेबसाइट को भी आप ये ऐड ब्लॉक करके अपना इस्तेमाल कर सकते हैं, वहाँ पर भी कोई ऐड नहीं आएगा, ठीक है। तो जैसे कि I R C T C हो गया, तो I R C T C में क्या होता है, यहाँ पर बहुत सारे ऐड वगैरह आते हैं, ठीक है। चलिए चेक करते हैं, ठीक है। और ये जो ऐड लिखा है ना, तो यहाँ पर ऐड आना शुरू होता है, ठीक।
और बहुत सारा और छोटे छोटे पॉपअप करके इधर उधर ऐड आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये अभी ऑन है इस साइट के लिए, तो यहाँ पर इसको भी बंद कर देता है कि ऐड आना शुरू हो जाए, ठीक है। तो अभी दोबारा से इसको रिफ़्रेश करते हैं, रिफ़्रेश करेंगे, थोड़ी देर इंतज़ार करेंगे, देखेंगे। अभी तो बंद है इस साइट के लिए। तो एक एक साइट के लिए आप अलग अलग कर सकते हैं, किस साइट में ऐड आना है, किस साइट में ऐड नहीं आना है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। खास हमारा video आज का था कि youtube ad के लिए, तो यहाँ पर कुछ और साइट का मैं बता देता हूँ। फ़िलहाल यहाँ पर ऐड कोई आ नहीं रहा, जबकि आ, आ जाना चाहिए। आ जाओ आ जाओ भाई, कुछ तो ऐड आओ, ऐड आएगा। उसके बाद जैसे हम इसे बंद कर यानी कि इसको ऑन करते हैं तो ऐड आना बंद हो जाता है। बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर है, आप देख सकते हैं इसमें, वो आप चेक करके देख लीजिए क्या क्या है। तो देखिए यहाँ पे ये तो इसका video है, youtube का ही video है। तो ऐड अभी तक आया नहीं है, उसी की इंतज़ार है कि कुछ तो ऐड आ, कुछ तो ऐड, ये देखिए आ गया। ये देखिए ये ये चीज़ जो ऐड आया है ना, तो ये चीज़ बंद हो जाता है अगर हमने you block को यहाँ से ऑन करते हैं, ठीक है, इस तरह से। अब एक्सटेंशन में जाकर भी वहाँ से ऑन ऑफ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से आप youtube का video बिना एड फ्री, मतलब बिना एड फ्री नहीं, एड फ्री यानी कि इसमें कोई ऐड नहीं आएगा, तो देख सकते हैं you block origin करके एक एक्सटेंशन है जिसको आपको क्रोम में इंस्टॉल कर देना है, ठीक है। तो चलिए अगले video में देखते हैं कि मोबाइल में किस तरह से ऐसे फीचर्स को हम कर सकते हैं। ब्राउज़र में, youtube ऐप के अंदर नहीं होता, youtube ब्राउज़र में होता है, तो वो आपको बताएंगे, ठीक है।